हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रिंस और आज हम एक इंटरेस्टिंग और यूनिक प्रोडक्ट को रिव्यू करेंगे। तो ये है hoverboard, monorover, i hoak, कुछ भी इसको बोल लीजिए। तो बेसिकली ये एक hoverboard है, हम इसको hoverboard ही बोलेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं इसके बॉक्स में आपको क्या क्या मिलता है। जब आप इसे परचेज़ करेंगे तो आपको चार्जर मिलेगा। तो जो चार्जर का कनेक्टर है तो वो काफ़ी अलग टाइप के पिन्स आपको मिलेंगी, तो मेक श्योर आप इसे जल्दी ख़राब ना कर लें। उसके साथ आपको यूज़र मैनुअल मिलता है। मैं रिकमेंड करूंगा यूज़र मैनुअल आप पढ़ें, क्योंकि ये एक अलग तरीके का डिवाइस है, अलग तरीके का प्रोडक्ट है। यूज़र मैनुअल से आपको काफ़ी आसानी होगी इस प्रोडक्ट को समझने में और आप इसे आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। यूज़र मैनुअल के बाद यहाँ पे आपको दो एक्सेसरीज मिल जाती हैं अपने Hoverboard के लिए। तो बेसिकली इस, इसे आपको अपने Hoverboard के ऊपर लगाना है। ये three M M tape, three M tape है, इसको हटाना है और अपने Hoverboard के ऊपर लगाना है। तो इस तरीके से आप लगा पाएंगे। तो इसके बाद आपको hoverboard मिल जाता है ऑब्वियसली। बस ये तीन चीज़ें आपको मिलती हैं बॉक्स में और कुछ नहीं। तो जान लेते हैं hoverboard के क्या-क्या फीचर्स हैं। तो लेफ्ट साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ आपको दो बटन्स मिल जाते हैं, बेसिकली एक बटन और एक चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे जब बटन को प्रेस करेंगे तो आपका hoverboard ऑन हो जाएगा। तो अगर आप टायर्स की ग्रिप देखें तो सबसे पहले बता दूं ये रियल टायर्स हैं, यहाँ पे कोई भी फेक प्लास्टिक टायर्स नहीं है। और जो अलॉय आप देख रहे हैं वो भी बिल्कुल रियल हैं। तो ये सब कुछ यहाँ पे रियल है। तो आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ पैडिंग दी गई है जहां आप अपना पैर रखेंगे। पैडिंग के नीचे एक्सेलरेटर्स हैं जिससे आप इसे कंट्रोल कर पाएंगे और अपना Hoverboard चला पाएंगे। तो पैडिंग काफ़ी अच्छी है, आपके पैर स्लिप नहीं होंगे। तो दूसरी साइड आप देख सकते हैं बीच में Hoverboard के आपको एलईडी मिल जाती है जो आपकी बैटरी इंडिकेट करती है और काफ़ी हाई क्वालिटी की एलईडी दी गई है। दूसरी तरफ आपको एक और एलईडी मिल जाती है जो आपका प्रेशर इंडिकेट करती है जब भी आप Hoverboard को राइड करेंगे। तो Hoverboard का अगर मैं वेट बताऊं तो ये बहुत हैवी है। ये अप्रॉक्स 12 किलो यानी 12 किलोग्राम्स का है Hoverboard. देखने में आपको हल्का लग रहा होगा लेकिन ट्रस्ट मी ये बहुत हैवी है। जब मैंने पहली बार इसे अनबॉक्स किया था तो मैं चौंक गया था कि काफ़ी हैवी प्रोडक्ट था और एक हाथ से मैं इसे आराम से उठा नहीं पाया था। तो ये 12 किलोज़ का आपको मिल जाता है। Hoverboard में आपको स्पीकर्स भी मिल जाते हैं जिससे आप ब्लूटूथ से अपने फ़ोन से कनेक्ट करके गाने भी सुन सकते हैं। तो ये एक अच्छा एडिशन है। तो आप इसे राइड कर सकते हैं। तो आपको राइड करने में फर्स्ट टाइम आप डेफिनेटली मेरे हिसाब से गिरेंगे, मैं भी गिरा था फर्स्ट टाइम, बट पाँच से दस मिनट आपको लगेंगे इसे ढंग से समझने में। उसके बाद आप इसे बहुत अच्छे से कंट्रोल कर पाएंगे। आपको ऐसा लगेगा जैसे आप अपने माइंड से इसे कंट्रोल कर रहे हैं। जिस तरीके से आप चलते हैं उसी तरीके से ये कंट्रोल होता है। बेसिकली आपको हल्का सा लीन करना है आगे बढ़ने के लिए, लीन बैक होना है पीछे जाने के लिए, और अगर आपको टर्न करना है तो अपने किसी भी एक फुट पे प्रेशर डालना है। अगर आपको राइट साइड पे टर्न होना है तो राइट फुट पे प्रेशर डालिए, लेफ्ट साइड पे टर्न होना है तो लेफ्ट फुट पे प्रेशर डालिए, जैसे आप रियल में करते हैं। तो एक बार आप इसे अच्छे से समझ जाएंगे, अप्रॉक्सीमेटली पाँच से दस मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे मेरे हिसाब से, और आप इसे काफ़ी अच्छे से चला पाएंगे। तो ये सिंगल चार्ज पे तकरीबन 20 किलोमीटर चल सकता है और इसकी जो टॉप स्पीड है वो है 12 किलोमीटर पर आवर, जिससे ये काफ़ी स्पीड हो जाती है मेरे हिसाब से अगर आप इसे चलाएंगे तो। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे दो एलईडीज़ भी दी गई हैं ब्लू कलर की, जो काफ़ी अच्छी लग रही हैं।
यहाँ आप इसको चार्ज करने, जो इसका चार्जिंग टाइम है वो अप्रॉक्सीमेटली दो घंटे है। दो घंटे में ये फुल चार्ज हो जाता है। तो मैं आपको बताता हूँ आप इसे परचेस कहाँ से कर सकते हैं। आप इसे किसी भी ऑनलाइन स्टोर से खरीद सकते हैं, बट एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, आपको अलग अलग प्राइसेस मिलेंगे अलग अलग नाम से। सारे प्रोडक्ट सेम हैं, बस कंपनियां अपने अपने नाम से इसे बेच रही हैं, अपने अपने तरीके से पेंट जॉब करके। तो आप कोई भी परचेस कर लीजिए, सस्ते से सस्ता प्रोडक्ट आपको सेम ही मिलेगा। तो मैं यही रेकमेंड करूंगा आपको। ये hoverboard maximum 120 kilograms weight handle कर सकता है अपने ऊपर बड़े आराम से। तो आशा रखता हूँ आप सभी को दोस्तों ये छोटा सा रिव्यू पसंद आया होगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं इस hoverboard के साथ बाहर जाऊँ तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। मेरा नाम है प्रिंस, मैं मिलता हूं आप सभी को एक नई और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।